Hello everyone, welcome to my YouTube channel के एजुकेशन हब। I hope आप अपने रीट एग्ज़ाम की तैयारियां अच्छे से कर रहे होंगे। इस वीडियो में मैं आपके लिए रीट एग्ज़ाम से रिलेटेड ही क्वेश्चन सीरीज़ लेके आई हूँ। आज हम हिंदी का पोर्शन करेंगे। ये जो क्वेश्चंस आप देख रहे हैं ये आपके सभी क्वेश्चंस पूछे गए थे 2017 की रीट एग्ज़ाम में। इन क्वेश्चंस के पीडीएफ अगर आपको चाहिए है तो आप मेरे telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ पे इसकी पीडीएफ आपको अवेलेबल हो जाएगी। और जो मेरे चैनल का लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वहाँ से आप मेरे डायरेक्ट चैनल पे क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट चैनल पे आप चले जाएंगे। सो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे यहाँ पे, लिखना सिखा आ, सिखाने से पूर्व बालकों को चित्रकला सिखाना चाहिए क्योंकि अक्षर भी चित्र ही हैं। इस मत का समर्थन किया है महात्मा गांधी, अरविंद घोष, विवेकानंद, विनोबा भावे। तो इसका समर्थन किसने किया? हमारे महात्मा गांधी जी ने। ठीक है, so right option is A, Mahatma Gandhi. Second question है हमारा, हर्बर्ट उपागम के पद हैं तीन, पाँच, आठ या फिर नौ। सो राइट आंसर हो जाएगा हमारा यहाँ पे पाँच। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, शिक्षण में इकाई का संप्रत्यय किसकी देन है? Bloom, John Dewey, Morrison, Herbert. तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा यहाँ पे सी, मॉरिसन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, भाषाई कौशल का लिखित व्यक्त अभिव्यक्त रूप है सुनना, पढ़ना, उच्चरित, लिखना। सो राइट आंसर हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, लिखना। फोर्टी थ्री क्वेश्चन देखते हैं, ढ का उच्चारण स्थान है कंठ, तालु, मूर्धा, दंत। सो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा मूर्धा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, पाठ्य पुस्तक का अध्ययनात्मक पक्ष है पुस्तक का आकार प्रकार, मुख्य पृष्ठ, जिलद, प्रकथन। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा प्राकथन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैचारिक सामग्री है संरचना, मूल विषय वस्तु, शब्दावली, व्याकरणिक। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा फोर्टी फाइव का बी आंसर हो जाएगा मूल विषय वस्तु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रव्य दृश्य साधन है चलचित्र, चित्र, रेखा विस्तारक या रेखा चित्र। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? चलचित्र। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाटक का संबंध किस ज्ञानेंद्रियों से है? मुंह से, कान से, कान व आंख से, आंख से। तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा कान व आंख दोनों से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्र की समाप्ति पर प्रयुक्त मूल्यांकन है नियोजनात्मक मूल्यांकन, निर्माणात्मक मूल्यांकन, निदानात्मक मूल्यांकन या संकलनात्मक मूल्यांकन। तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? डी, संकलनात्मक मूल्यांकन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, ब्लूप्रिंट ढांचा तैयार करने में उपयोगी नहीं है शिक्षक निर्मित सामग्री, शिक्षण के लक्ष्य, पाठ्य वस्तु के प्रकरण, प्रश्नों के प्रकार। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ए ऑप्शन, शिक्षक निर्मित सामग्री।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उपचारात्मक शिक्षण है सीखने संबंधी कठिनाइयों का ज्ञान प्राप्त करना, अध्यापन संबंधी कठिनाइयों को दूर करते हुए शिक्षण किया जाना, बालकों की वर्तनी संबंधी कठिनाइयों का पता लगाना, शिक्षक की विषय संबंधी कठिनाइयों का पता लगाना। सो राइट ऑप्शन हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, फिफ्टी का बी ऑप्शन हो जाएगा हमारा अध्यापक संबंधी कठिनाइयों को दूर करते हुए शिक्षण किया जाना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको एक पहरा दिया गया है जिसको रीड करके आपने नीचे दिए गए क्वेश्चंस को आंसर करना है, ठीक है। सो यहाँ पे मैं आपका जो ये आपको पहरा दिया गया है इसको गद्यांश बोलते हैं, इसको मैं फटाफट से रीड कर देती हूँ ताकि आपको क्वेश्चंस देने में ईजी रहे। आज हमारे सामने अहम सवाल यह है कि धर्म बड़ा या राष्ट्र। उत्तर में यह निर्विवाद तय होना चाहिए कि राष्ट्र बड़ा है, लेकिन साथ ही आसपास यह भी देखना है कि राष्ट्र की मौलिक अवधारणाएं क्या है। क्या मिट्टी, पानी, नदी, पहाड़, राजा, प्रजा से ही राष्ट्र की मूर्ति बनती है? नहीं, राष्ट्र की संपूर्ण छवि और पूरा व्यक्तित्व हजारों वर्षों की मानवीय चेतना, जीवन के शाश्वत मूल्यों और अपने धरती आकाश में अखंड विश्वास से बनता है। आदमी की वैज्ञानिक और मौलिक बुलंदियों के साथ उनके सफर में और कुछ भी मुलायम सरीखा साथ रहा है। उनको उसको कतरा कतरा लेकर भी एक बनने की होशियारी सिखाता रहा है, लम्हा लम्हा के बीच समय के अरसों को बटोरता रहा है, ठीक है। हमारा क्वेश्चन यहाँ पे फर्स्ट आपको दिया गया है, वह शब्द बताइए जिसमें दो उपसर्गों का प्रयोग हुआ है। निर्माण, निर्विरोध, निरीक्षक, निरंकुश। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा निरंकुश, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इनमें से जातिवाद संज्ञा से भाववाचक संज्ञा का सही उदाहरण है। दानव दानवता, सर्व सर्वस्व, चतुर चतुराई, गाना गान। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर होगा वो होगा आपका ए ऑप्शन, दानव दानवता, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौलिक शब्द किस वाक्यांश के लिए प्रयुक्त होता है? मूल से मिला, मूल से मिलाकर बनाया हुआ, मूल जो किसी की नकल ना हो, मूल में विश्वास करना, मूल की स्थापना। यहाँ पे जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो होगा मूल जो किसी की नकल ना हो। इनमें से आकाश का सही पर्याय है सर, वासव, व्योम या फिर उत्पल, ठीक है। सो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे सी, व्योम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आसपास शब्द में कौन सा समास है? द्वंद्व, द्विगु, कर्मधारय या फिर तत्पुरुष। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा ए, द्वंद्व समास, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में भी आपको एक गद्यांश दिया हुआ है जिसमें आपने रीड करके नीचे दिए गए क्वेश्चंस को आंसर करना है, ठीक है। मैं इसको भी फटाफट से रीड कर देती हूँ। शिक्षा बहुत व्यापक शब्द है, उसमें सीखने योग्य अनेक वर्षों का समावेश हो सकता है। पढ़ना लिखना भी उसी के अंतर्गत है। इस देश की वर्तमान शिक्षा प्रणाली अच्छी नहीं, ये इस कारण यदि कोई स्त्रियों को पढ़ाना अनर्थकारी समझे तो उसे उस प्रणाली का संशोधन करना या कराना चाहिए। खुद पढ़ने लिखने को दोष न देना चाहिए। लड़कों को ही शिक्षा प्रणाली कौन सी बड़ी अच्छी है। प्रणाली बुरी होने के कारण क्या किसी ने यह राय दी है कि सारे स्कूल और कॉलेज बंद कर दिए जाएं? आप खुशी से लड़कियों और स्त्रियों की शिक्षा की प्रणाली का संशोधन कीजिए। उन्हें क्या पढ़ना चाहिए, कितना पढ़ना चाहिए, किस तरह की शिक्षा देना चाहिए और कहाँ पर देना चाहिए, घर में या स्कूल में, इन सब बातों पर बहस कीजिए। जी में आवे सो कीजिए।
पर परमेश्वर के लिए यह न कहिए कि स्वयं पढ़ने लिखने में कोई दोष है, यह अनर्थ कर है, वह अभिमान का उत्पादक है, वह गृह सुख का नाश करने वाला है, ऐसा कहना सोलहों आने मिथ्या है। तो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, अनर्थकारी शब्द का क्या अभिप्राय है? विपरीत अर्थ करने वाला, अमौद्रिक अर्थ वाला, विशिष्ट अर्थ करने वाला, अनिष्ट करने वाला। सो आपका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे आपका डी ऑप्शन, अनिष्ट करने वाला। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें कौन सा शब्द पुल्लिंग के रूप में प्रयुक्त होता है? शिक्षा, अच्छी, बहस या फिर अभिमान। सो राइट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पे डी, अभिमान। ठीक है, ये कौन सा है जो हमारा पुल्लिंग को दर्शाता है। नेक्स्ट है, इनमें कौन सा युग्म सही विकल्प है? गौ, गो, ग्रह, ग्रहें, स्कूल, स्कूलें, अनेक, अनेक, अनेकों। ठीक है, सो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? गौ, गौए, और यहाँ पे सेकंड ऑप्शन जो है अनेक, अनेकों, ये भी आपका ठीक है, दोनों ही आपके राइट आंसर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अध्यापक कहाँ से पढ़ा रहा होगा वाक्य में कौन सा काल है? सामान्य भविष्यत काल, संभाव्य भविष्यत काल, सामान्य भूत या फिर आसन्न भूत। सो राइट आंसर आपका क्या हो जाए यहाँ पे? संभाव्य भविष्य काल। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन है आपका इस सीरीज का, प्रणाली शब्द का सही अर्थ है परंपरा, राय, पद्धति, विधान। तो यहाँ पे आपके दो राइट आंसर जो है वो है, एक तो है परंपरा और सेकंड है आपका, सॉरी सेकंड है आपका पद्धति। ठीक है, यहाँ पे मैं आपको दोबारा बता देती हूँ, प्रणाली शब्द का सही अर्थ है परंपरा, राय, पद्धति, विधान। राइट आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पे परंपरा और पद्धति। ठीक है, दोनों ही आपके राइट आंसर हैं। सो ये थे आपके हिंदी के क्वेश्चन सीरीज। ठीक है, और ये पेपर हमारा है 2017 का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चंस की सीरीज़ भी मैं जल्दी ही लेके आऊँगी और इसी तरीके की ढेरों सीरीज़ के लिए आप प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और इसको शेयर भी ज़रूर करें। Thank you, thank you for watching.